बच्चों, आज की ट्रिक्स इतनी अमेजिंग है, इतनी हैरान करने वाली है, जिनके बारे में आपने सोचा ही नहीं होगा। और बच्चा लोग कैसे हो? चलो चलते हैं कुछ नया सा करने। चलिए शुरू करते हैं ट्रिक नंबर वन।
अक्सर ऐसा देखा गया है, कई बार हम रेडी हो जाते हैं तब समझ में आता है कि हाथ में पहनने के लिए कुछ भी उसके मैचिंग नहीं है ड्रेस के, तब हम क्या करें। कई बार बड़े इरिटेट हो जाते हैं कि अब क्या करें, हाथ में क्या पहने, क्योंकि मैचिंग कुछ नहीं हो रहा है। तब ऐसे में आप बिल्कुल परेशान न हो, आपके घर में कोई भी चैन रखी हो उसको इस तरीके से नॉट खाली इस तरीके से बांध दें तो बिल्कुल ब्रेसलेट जैसा लगेगा और ये आपके हाथ में हमेशा मैच करेगा, किसी भी चीज़ पर मैच करेगा। बल्कि जो भी देखेगा आपके हाथ में इस टाइप का ब्रेसलेट आपसे पूछेगा जरूर कहाँ से बनवाया, कैसे बनवाया। है ना बहुत ही अमेजिंग सी ट्रिक बच्चों। तो कभी भी परेशान ना होएं, इस तरीके की अपनी जुगाड़ लगाएं। कई बार ऐसा घर में कोई महंगा सा सामान भी हम ले लेते हैं, लेकिन उसकी लिड टूट जाए या इधर उधर हो जाए, उसका बड़ा खतरा रहता है। जैसे कि मेरे पास इस टाइप की केटल है, सुंदर बहुत हैं, पर कई बार ऐसा लगता है कि इसकी केटल कहीं इधर उधर ना हो जाए या टूट ना जाए, इसको रखूं कैसे। तो आज हम कुछ ऐसी जुगाड़ करते हैं, इस केटल को इसके ढक्कन के साथ जोड़ देते हैं। अब आपको लगेगा इसको जोड़ कैसे सकते हैं, फिक्स थोड़ी कर सकते हैं। फिक्स तो नहीं करेंगे, पर एक छोटी सी आपको जुगाड़ बताऊंगी जिससे हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ऐसे कई हमारे पास बर्तन होते हैं, हम चाहते हैं उसी के साथ उसकी लिड भी सामने ही मिले हमें, कहीं इधर उधर ना हो और वो टूटने का भी डर ना हो। तो चलिए, हमारे पास ऊन या कोई मोटा धागा हो उसे आप यूज कर सकते हो। ये देखिए, मैंने कैप को भी लगा दिया, उसके हैंडल के साथ मैंने इस तरीके से जोड़ दिया। अब आप अपनी साइज के अकॉर्डिंग उसको थोड़ी सी और लंबाई दे दीजिए और आप क्या करें, इन दोनों धागों को इस तरीके से बांधें जैसे कि हम फ्रेंडशिप बैंड बांधते हैं। अभी हाल ही में मैंने आपको काला धागा बांध के बताया था ना, काला धागा हम पैरों में, हाथों में बांधते हैं, बच्चों के पैरों में बांधते हैं, हाथों में बांधते हैं, बस उसी तरीके से। जितना बड़ा रखना है ये चॉइस आपकी है। आपको ना कोई सुई चाहिए, ना कोई धागा, ना कोई चिपकाने का पदार्थ, आराम से आपकी जुगाड़ ये बहुत अमेजिंग लगेगी। आप कोई भी धागा ले सकते हो। वैसे मुझे काले रंग का लेना चाहिए था क्योंकि काला रंग इस पर ज्यादा सूट करता, पर कोई बात नहीं, मेरे पास जो भी ऊन थी मैं आपको ये दिखा रही हूँ। कहने को है तो ये छोटी-छोटी ट्रिक्स, लेकिन हमारे बड़े काम की हैं। अब देखिए, केटल के साथ उसकी लिड जो है पूरी जुड़ गई है। अब आप इसे अलग करेंगे तब भी कोई परेशानी नहीं, साफ करने में कोई परेशानी नहीं, और उसके बाद आप इसे इस तरीके से लगा कर उसे सर्व कर लीजिए। कैसी लगी बच्चों ट्रिक, मुझे कमेंट करके जरूर बताइए।
इनो हमारे किचन में आजकल बहुत यूज़ होता है। जैसे हमें हाफ यूज़ होगा तो हाफ हम क्या करेंगे, उसको कैसे रखूंगी। यकीन मानिए जब भी मैंने इसको इनो को हाफ रखा है ना, हर बार मुझे वो ख़राब मिला है। मतलब जब दूसरी बार मैं यूज़ कर रही हूँ उतना इफेक्टिव मुझे नहीं लगता है। तो ऐसा ना हो आपको वही सैशे बिल्कुल इफेक्टिव मिले और कैसे मिले, क्या जुगाड़ की जाए, चलिए वो देख लेते हैं। अब ये बचा हुआ जो इनो है, आधा इनो तो मैंने यूज़ कर लिया, बचा हुआ जो इनो है तो आप क्या करें, एक नाइफ लीजिए, उसे गर्म कीजिए, दो तीन बार धीरे धीरे इस तरीके से उसे चला लीजिए नाइफ को। इससे होगा ये, ये बहुत बढ़िया तरीके से सील हो गया, इसमें कोई हवा नहीं जाएगी। अब दोबारा जब आप आधा इसको यूज़ करोगे तो आपको वही का वही पूरा इफेक्टिव इनो मिलेगा। ये बहुत बढ़िया ट्रिक है, लेकिन इसके लिए आपको ध्यान ये रखना होगा नाइफ कौन सा होना चाहिए। मतलब कोई भी पुराना नाइफ हो चलेगा, लेकिन प्लेन होना चाहिए, दांतों वाला नहीं। अगर दांतों वाला नाइफ होगा तो वो काट देगा लेकिन वो जोड़ेगा नहीं। तो आप इस टाइप का कोई प्लेन नाइफ लीजिए और इस तरीके से अपनी बहुत सारे पैसे बचाइए। हम चाहते हैं कुछ ऐसे कुशन या ऐसे कुछ तकिए सुंदर लगे जिन्हें हम दूसरे कवर चढ़ाएं, मैचिंग के अकॉर्डिंग चढ़ाएं। लेकिन क्या होता है ना, कई बार हमारे पास उतनी ना तो टाइम होता है, ना कोई आसपास टेलर होता है, ना हमारे पास खुद टाइम होता है कि मशीन से हम ये सारा काम करें। तो हम छोटी सी आपको एक ट्रिक बताती हूँ, एक नॉट बांधना बताती हूँ, जिससे क्या होगा, एक कपड़ा जो होगा ना बिल्कुल कुशन का रूप ले लेगा। ये देखिए, जैसे कि यहाँ पर मुझे कुशन चाहिए इस कपड़े से बंधे हुए, तो मैं अगर आपको इस तरीके से बांधूंगी ना तो आपको बिल्कुल लगेगा कि ये कुशन में कोई डिजाइन बनी हुई है। छोटी सी जुगाड़ है, आप इस तरीके से जरूर फॉलो कीजिए। मैं दोबारा भी आपको एक करके दिखाती हूँ। ये देखिए, कुशन के ऊपर एक साइड कोना लगाइए, यहाँ पर आप चाहें तो एक आध पिन भी लगा सकते हो, पिन लगाने से और अच्छा इसमें पैक हो जाएगा। उसके बाद आप दूसरा कवर लगाइए और दो साइड जो बाकी के बचे हैं उन्हें आप इस तरीके से नॉट लगाइए, एक और ऊपर से नॉट लगाकर चारों तरफ जो भी कपड़ा है उसे अंदर दबा दीजिए। आप जब भी अगर सोफे पे भी लगाएंगे ना या पलंग पे लगाएंगे तो बहुत सुंदर लगेगी। कई बार ऐसा होता है कि हमें मैचिंग का कुछ चाहिए तो हमारे पास नहीं होता है, तो ये छोटी मोटी जुगाड़ हमारे काम आती है। मैं बिल्कुल नहीं कहूँगी कि आप ये चमकीले कपड़े लगाओ, मेरे पास तो जो थे मैं आपको करके दिखा रही हूँ। मैं यहाँ पर आपको नॉर्मल कपड़े से भी करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये कुशन है नॉर्मल। अब आपको कलर मान के चलिए ये चाहिए तो आप क्या करेंगे, दोनों साइड से कपड़े को लपेट दिया, उसके बाद उसके ऊपर नॉट लगा दिया। नॉट लगाने के बाद उसको अंदर दबा दीजिए। अब यहाँ पर मैं एक छोटी सी ट्रिक आपको और भी बताती हूँ। आपके पास कोई अट्रैक्टिव बटन हो उसे लगा सकते हो, बटन आपको अच्छा लगेगा, बहुत सुंदर लगेगा। तो इस तरीके से ना हमारी छोटी-छोटी ट्रिक्स के साथ हमारे घर की सुंदरता बढ़ जाती है। हमारे बिगड़े हुए काम या परेशान जिससे होते हैं वो हमारे काम जो है ना सुलझ जाते हैं।
बच्चे अक्सर हॉस्टल में जब रहते हैं या पीजी में रहते हैं तो उस टाइम ना शुरू शुरू में उन्हें इतनी समझ नहीं होती, कपड़े उल्टे सीधे कैसे भी रख देते हैं, लेकिन जब उन्हें मीटिंग अटेंड करनी होती है तब बहुत परेशान होते हैं। बच्चों को सिखा कर भेजिए, हम कम स्पेस में ज़्यादा कपड़े रख सकें उसके लिए भी ये ट्रिक है। तो आपको करना क्या होगा, यहाँ मैं आपको दो ट्रिक बताती हूँ जीन्स की। ये लीजिए, आपको करना क्या है, जीन्स को इस तरीके से फोल्ड कीजिए और मेरे सुनने से अच्छा है आप उस जीन्स को देखिए कि मैं किस तरीके से उसे लपेट रही हूँ। इससे ना आपकी प्रेस खराब होगी कपड़ों की, ना ही कोई प्रॉब्लम आएगी और कपड़ा इतना बढ़िया तह का तह पड़ा रहेगा, कम जगह में बहुत ही बढ़िया तरीके से वो कपड़ा आपका यूज हो पाएगा। चलिए अब आपको मैं एक और तरीका भी बताती हूँ जीन्स को रखने का। आप जीन्स को इस तरीके से भी रख सकते हो। इस तरीके से जो भी आपको ट्रिक अच्छी लगे आप जीन्स को रख सकते हो। और जीन्स ही हमारी बहुत ज़्यादा जगह लेते हैं।